मकर संक्रांति की आपको हार्दिक शुभकामनाएं एवं बधाई। जब सूर्य धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करते हैं तब मकर संक्रांति मनाई जाती है। मकर संक्रांति के दिन भगवान सूर्य अपने पुत्र शनि से मिलने स्वयं उनके घर जाते हैं। चूंकि शनि देव मकर राशि के स्वामी है, उनके घर में सूर्य के प्रवेश मात्र से शनि का प्रभाव छिन्न हो जाता है, क्योंकि सूर्य के प्रकाश के सामने कोई नकारात्मकता नहीं टिक सकती। मान्यता है कि मकर संक्रांति पर सूर्य की साधना और इससे संबंधित दान करने से सारे शनि जनित रोग दोष दूर हो जाते हैं। शास्त्रों के अनुसार मकर संक्रांति के दिन ही भगवान विष्णु के अंगूठे से निकली देवी गंगा भागीरथ के पीछे पीछे चलकर कपिल मुनि के आश्रम से होकर सागर में जा मिली थी और भगीरथ के पूर्वज महाराज सगर के साठ हजार पुत्रों को मुक्ति प्रदान हुआ था। इसलिए इस दिन बंगाल के गंगा सागर में कपिल मुनि के आश्रम पर बहुत भारी उत्सव मनाया जाता है। तो आइए अब श्री रामचरितमानस के माध्यम से आपको हम मकर के मकर संक्रांति के बारे में बताते हैं कि भरद्वाज मुनि बसहि प्रयागा, अति नहीं राम पदयति अनुरागा। तापस समदम दया निधाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। अपरमारथ पथ परम सुजाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। माघ मकर गत रवि जब होई, अतीरथ पति आबे सब कोई। देव दनुज किन्नर नर श्रेणी, जय सिया राम जय जय हनुमान। असादर मज्जहि सकल त्रिवेणी, जय सिया राम जय जय हनुमान। माघ में जब सूर्य मकर राशि पर जाते हैं तब सब लोग तीर्थराज प्रयाग को आते हैं, प्रयाग में स्नान करने आते हैं। देवता, दैत्य, किन्नर और मनुष्यों के समूह सब आदर पूर्वक त्रिवेणी में स्नान करते हैं। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या रामलला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय। हर हर महादेव, जय शिव शंभो।